एपिसोड नंबर 81 की स्टार्टिंग होती है और चांगवियान वानबाई को अपनी गोद में उठा लेता है और उससे कहता है, ये भूल जाओ कि तुम खुद चलकर अपने घर चली जाऊँगी, तुम इस तरह अपने घर कैसे जा सकती हो, मैं तुम्हें वहाँ ले चलता हूँ। वहीं वानबई उसे खुद को उठाता देख ब्लश करते हुए उससे कहती है हाँ ठीक है, तुम्हारा शुक्रिया। और वहीं दूसरी तरफ़ लू गुस्से से मन में कह रही होती है, क्या चांगवान अभी भी वानबई के साथ है? बिल्कुल नहीं, मुझे मिस्टर हू से मिलना ही होगा। और फिर वो गुस्से से ड्राइवर से कहती है, चेयरमैन हू के घर ले चलो। तब ड्राइवर घबराते हुए कहता है हाँ। और फिर सीन शिफ्ट होता है चांगवान वानबई को सोफे पर लेटा देता है और वानबई ब्लश करते हुए उससे कहती है, चांगवान तुम्हारा शुक्रिया। और फिर चांगवान घर में इधर उधर देखने लगता है और उसे ऐसा करता देख वहीं वानबई उससे कहती है, चांगवान तुम ये क्या कर रहे हो? तब चांगवान उससे कहता है, मैं ये देख रहा था कि तुमने मुझे घर से बाहर फेंकने के बाद कोई जंगली व्यक्ति तो यहाँ नहीं आया था, लेकिन यहाँ घर पर कोई निशान नहीं है, सब कुछ ठीक है। तब वानबई उससे कहती है, चांगवान तुम सच में बहुत ही ज़्यादा सोचते हो। और फिर चांगवन वानबई के बाजू में जाकर बैठ जाता है और उससे कहता है, वैसे तुम लू के साथ क्या कर रही थी? तब वानबई कहती है, कुछ नहीं, बस हम यूँ ही मिल गए। और फिर चांगवन वानबई का हाथ पकड़ते हुए उससे कहता है, फ्यूचर में तुम उससे दूर रहना। फिर वानबई उदास होती हुए उससे कहती है, क्या तुम्हें इससे परेशानी होगी? चिंता मत करो, मैं उसे तुम्हें गलत नहीं समझने दूँगी। ये सुन चांगवान उसके गाल खींचते हुए उससे कहता है, तुम क्या क्या सोचती हो? तुम्हें क्या लगता है कि मेरा मतलब यही था? वानबई कहती है, आज चांगवन मुझे दर्द हो रहा है, जाने दो मुझे। और फिर चांगवन उसे छोड़ देता है और उससे कहता है वानबई मैं सिर्फ़ तुम्हारी परवाह करता हूँ। ये सुन वानबई ब्लश करने लगती है और हैरानी से कहती है हम्म। और फिर वो मन में कहने लगती है, चांगवान का क्या मतलब है? क्या उसे अपनी मंगेतर की परवाह नहीं करनी चाहिए? और तभी वहाँ टेबल पर रखा फ़ोन रिंग होने लगता है और वानबई हैरानी से उस फ़ोन को देखते हुए मन में कहती है, चांगवान का फ़ोन। और फिर चांगवान जाकर फ़ोन उठाता है और कहता है, हेलो डैड। और वहीं वानबई उसे फ़ोन पर बात करता देख मन में कह रही होती है, या चांगवान के डैड? और वहीं चांगवान उसके डैड से कह रहा होता है हाँ ठीक है, मैं समझ गया, मैं जा रहा हूँ। और फिर फ़ोन कट हो जाता है और वानबई चांगवान से कहती है, ठीक है, अगर तुम्हें कुछ काम है तो तुम जा सकते हो। ये सुन चांगवान कहता है हम्म और बिना कुछ कहे वहाँ से जाने लगता है। और फिर वो गेट के पास पहुँचता है और वानबई से कहता है, वानबई तुम ये सब भूल जाओ, मैं पहले जा रहा हूँ। फिर वो जाते हुए गेट तेज़ी से बंद कर देता है और वहीं वानबई हैरानी से मन में कह रही होती है, आखिरकार चांगवान जाते हुए क्या कहना चाहता था? और फिर सीन शिफ्ट होता हमें नेक्स्ट डे वानबई अपने ऑफ़िस में दिखाई जाती है, जहाँ वो चांगवन के बारे में सोचते हुए मन में कह रही होती है, कल जब चांगवन मेरे घर से निकला तो वो कुछ ठीक नहीं लग रहा था, क्या कुछ हुआ है? और तभी वानबई का फ़ोन रिंग होने लगता है और फिर वानबई फ़ोन की ओर देखती है और हैरानी से मन में कहती है, झेंग। और फिर वो कॉल उठाती है और कहती है, हेलो झेंग, कहो क्या बात है? अब झेंग उससे कहता है, वानबई क्या तुमने हाल ही में चांगवन से संपर्क किया, क्या वो ठीक है? अब वानबई उससे कहती है, मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है। फिर झेंग उससे कहता है, ये तो अच्छी बात है और वैसे भी तुमको आज कोई भी न्यूज़पेपर और कोई न्यूज़ चैनल नहीं देखना चाहिए। ये सुन वान भी हैरानी से मन में कहती है, क्यों मुझे कोई न्यूज़पेपर और कोई न्यूज़ चैनल क्यों नहीं देखना चाहिए? और तभी रूम में कोई तेज़ी से गेट खोलते हुए अंदर आता है और वान भी हैरानी से पीछे मुड़ मन में कहती है, कौन है?
और गाइस के साथ एपिसोड नंबर 81 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।